क्या आप अपने Instagram के ऊपर फॉलोअर बढ़ाना चाहते हो?
हाँ।
क्या अपने व्यूज़ को आप बूस्टली इंक्रीज करना चाहते हो?
अरे हाँ भाई हाँ।
सो yes yes, ये वीडियो में आपको सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ कि आप जस्ट Facebook ads का यूज़ करके जस्ट कुछ रुपीस स्पेंड करके एक अच्छे ऑर्गेनिक मतलब इनऑर्गेनिक Facebook ads के थ्रू रियल व्यू और फॉलोअर्स कैसे गेन कर सकते हो, वो सब कुछ मैं आपको डीपली इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। क्योंकि मोस्टली अभी क्या है, जितने भी कंटेंट क्रिएटर्स हैं, बहुत सारे लोग इफर्ट्स तो पूरे मार रहे हैं, वीडियो भी अच्छी बना रहे हैं, उसके अंदर सब कुछ कॉन्टेंट भी बहुत बेटर तरीके से दे रहे हैं, बट उनके पास में व्यू और फॉलोअर्स गेन नहीं हो रहे, जिसकी वजह से वो डीमोटिवेट हो जाते हैं। और यहाँ पे फेसबुक एड ने ऑफिशियल सपोर्ट प्रोवाइड किया है Facebook ads के थ्रू, जहाँ पे आप Instagram और फेसबुक पे दोनों की जगह ऐड चला सकते हो और व्यू गेन कर सकते हो। और स्टार्टिंग में देखो, अगर आपके प्रोफाइल के ऊपर इंगेजमेंट आने लगी तो एक टाइम के बाद में आप दो तीन एड्स अगर आपने चला दी और थोड़ी बहुत इंगेजमेंट इंक्रीज कर दी, then उसके बाद में ऑटोमेटिकली ऑर्गेनिक व्यू भी इंक्रीज हो जाते हैं आपके फेसबुक और Instagram के ऊपर। सो वो सब कुछ मैं आपको डीप में क्लियर करके दिखाने वाला हूँ और सब कुछ मैं आपको लाइव भी करके दिखाने वाला हूँ, क्योंकि ऑलरेडी मैंने क्लाइंट के लिए ये सारी चीज़ें एड्स चला के रखी है और उनको कितनी गेन हुई है, मैं चैनल का नेम भी दिखाऊंगा, कितने व्यू उनको आए हैं, कितने फॉलोअर्स गेन हुए, वो सब कुछ चलो हम देखते हैं। अगर आप बिजनेस, फाइनेंस, ई कॉमर्स या फिर फेसबुक एड से रिलेटेड कोई भी नई नई चीज़ें सीखना चाहते हो तो इस चैनल पे अगर आप नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यहाँ पे डेली टू डेली आपसे रिलेटेड आपके जो भी क्वेश्चंस रहेंगे वो कमेंट्स के अंदर सारे क्लियर किए जाते हैं और जो भी आप नए नए क्वेश्चंस आंसर करोगे उसके ऊपर वीडियो भी बनते जाती है। और अगर इस वीडियो के अंदर आपको वैल्यू देखने के लिए मिलती है, एक्चुअल में आपको रिजल्ट बना के मैं दिखाता हूँ, तो आपको इस वीडियो को लाइक भी करना पड़ेगा और शेयर भी करना पड़ेगा। तो चलो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सो हमने जो कैंपेन चलाई थी वो एक चलाई थी फॉलोअर्स के लिए। यहाँ पे अंकित फॉलोअर करके जो एक कैंपेन दिख रही है, यहाँ पे वन डॉलर स्पेंड हुआ, वन पॉइंट ट्वेंटी टू। ये एक इंटरनेशनल एजेंसी एड अकाउंट है। इसके बारे में अगर आप डिटेल्स चाहते हो तो नीचे नंबर दिया गया है हमारे बिजनेस का, उस WhatsApp के ऊपर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो, वहाँ पे आपको एजेंसी अकाउंट से रिलेटेड डिटेल्स मिल जाएगी। ठीक है, एजेंसी अकाउंट में क्या बेनिफिट्स होते हैं, किस तरीके से एजेंसी अकाउंट परचेस किया जाता है, अगर आप ये सारी चीज़ें जानना चाहते हो सो आप वहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने one point twenty two dollar की एड चलाई थी। वन डॉलर मतलब eighty two eighty three something के अबो अबो, तो मतलब ये हंड्रेड रुपीज़ की बोल सकते हो। यहाँ पे ट्वेंटी थ्री विजिट आई थी, जस्ट टेस्टिंग के लिए हमने ऐड लगाया था। ठीक है, फिर उसके बाद में ऑफ कर दिया क्योंकि हमारे क्लाइंट की रिक्वायरमेंट थी कि हमको फॉलोअर्स नहीं, हमको व्यू चाहिए, क्योंकि व्यू और इंगेजमेंट के साथ में फॉलोअर्स ऑटोमेटिकली आ जाते हैं। सो फर्स्ट जो सबसे पहले हमने ऐड चलाई थी वो थी नाइन्टी सेवन पॉइंट फाइव के, यहाँ पे व्यू देख सकते हो आप। और then उसके बाद में हमें एक और ऐड चलाई थी, ये थी फिफ्टी टू पॉइंट सिक्स के। सो, आप ये सारे फॉलोअर्स देख सकते हो। सबसे पहले मैंने एक वीडियो व्यू वाला लगाया था, ठीक है, तो उसके बाद में इसको मैंने ऑफ कर दिया क्योंकि मैंने इसको थ्रू प्ले के ऊपर लगाया था, ये प्ले के ऊपर था, मतलब जितना वीडियो प्ले होगा उस ऊपर पैसा कटेगा। Then उसके बाद में हमने एक चलाया था वीडियो व्यू के ऊपर, मतलब यहाँ पे पोस्ट इंगेजमेंट सेलेक्ट किया था हमने। सो यहाँ पर देख सकते हो आप, ये जो ट्वेंटी थ्री दिसंबर को मैंने ऐड चलाई थी, यहाँ पे टोटल जो स्पेंड हुआ है four point forty one dollar spend हुआ है। ठीक है, मतलब करीब करीब ये बोल सकते हो आप चार सौ रुपीज़ के करीब करीब स्पेंड हुआ है। तो यहाँ पर हमको जो टोटल इंगेजमेंट मिली है वो मिली है फिफ्टी के की, तीन चार सौ रुपीज़ के अंदर फिफ्टी के से ज़्यादा यहाँ पे आपको व्यू देखने के लिए मिल गए। और लाइक्स आप देख सकते हो, ये कौन सी वीडियो चली वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देखो ये जो वीडियो व्यू है, यहाँ पे हम जैसे व्यू के ऊपर करेंगे तो हमको ये वीडियो दिख जाएगी। तो मैं आपको सेम ये प्रोफाइल के ऊपर दिखाता हूँ कि उसके ऊपर व्यू कितने आ रखे हैं। ये आप देख सकते हो यहाँ पे जो क्रिप्टो वाला ये वीडियो है, इनके बेसिकली नीस है क्रिप्टो और बिटकॉइन के अंदर, ये उसके ऊपर नॉलेज प्रोवाइड करते हैं जो भी है। तो इसके ऊपर मैंने ऐड चलाई थी, आप देख सकते हो टोटल। अब मैं यहाँ पे आपको वीडियो दिखा देता हूँ, सेम वीडियो यहाँ पे हमको फिफ्टी समथिंग कुछ व्यू गए। सो वो थी ये वाली वीडियो, पोर्टफोलियो दो सौ पचास परसेंट गेन करके फिफ्टी टू पॉइंट सिक्स के, टू के समथिंग कुछ ऑर्गेनिक व्यू थे इनके और फिफ्टी के समथिंग कुछ हमने पुश करे थे। Then उसके बाद में हमने एक और ऐड चलाई थी, वहाँ पे मैंने मल्टीपल रील्स सिलेक्ट करी थी, ठीक है, जो कि ऑलरेडी सिलेक्ट कर रखे हैं। एक ये वाली थी हमारी V V twenty three December two वाली, तो इसके ऊपर आप देख सकते हो मैंने चार वीडियो सिलेक्ट कर थी, चार में से एक जो बेस्ट परफॉर्म कर रही थी वो थी फर्स्ट वाली। तो इसके ऊपर टोटल जो इंप्रेशन गया है नाइन्टी थाउजेंड का व्यू गया है। तो नाइन्टी थाउजेंड व्यू आप देख सकते हो यहाँ पे, ये नाइन्टी सेवन के है, ठीक है। तो नाइन्टी थाउजेंड समथिंग कुछ हमने पुश किया था और सेवन के समथिंग ऑर्गेनिक इनके पास में ऑलरेडी थे। तो ये कुछ इस तरीके से हमने यहाँ पे पुश किया था। Then उसके बाद में इनके प्रोफाइल के ऊपर इंगेजमेंट अभी आप देख सकते हो ऑटोमेटिकली इंक्रीज होते जा रही है। और अब एक इन्होंने कल जो रील डाली है इसके ऊपर हमने जस्ट आज ऐड लगाई है, तो आप ऐड देख सकते हो यहाँ पे आज ऐड चलिए, मैं इसको टुडे कर दूंगा। यहाँ पे चलिए one point forty three dollar, मतलब यहाँ पे भी कुछ सौ रुपीज़ के करीब करीब ऐड चली है और टोटल हमको थर्टीन के यहाँ पे व्यू गेन हो चुके हैं। मतलब सौ रुपीज़ के अंदर समझ सकते हो अप्रॉक्सीमेटली दस हज़ार पंद्रह हज़ार के करीब करीब व्यू हमको मिल जाते हैं और ईजिली मिल जाते हैं। और अगर आपकी ऐड और कंटिन्यू चलेगी तो और ज़्यादा सस्ती हो जाएगी, मतलब सौ रुपये के अंदर अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी टू के ट्वेंटी से थर्टी के तक व्यू ईजिली आप ले सकते हो। सो, आपको बताऊंगा कि Facebook ads के अंदर जितनी भी चीज़ें होती है बेसिक टू लेके एडवांस तक सब कुछ हमको डीप टू डीप सीखना होता है, तभी जाकर के हम प्रॉफिटेबली Facebook ads के अंदर रन कर पाते हैं। क्या हमारा लो सी पी सी होता है, किस तरीके से लो सी पी पी लेके आते हैं, कैसे affiliate marketing, network marketing, e commerce, digital product, physical product, इनके लिए किस तरीके से स्ट्रैटेजी बनाई जाती है, कैसे पिरामिड स्केलिंग की जाती है। तो इसके लिए आपको कंप्लीटली Facebook ads सीखना चाहिए। तो इसके ऊपर मैंने अपने Facebook ads का मेटा मास्टर प्रो कोर्स लेके आया हूँ, जहाँ पे मैंने डीप टू डीप सब कुछ प्रैक्टिकली करके भी दिखाया है किस तरीके से Facebook ads वर्क करता है, क्या ए I work करता है, किस तरीके से आप उसके अंदर प्रॉफिटेबली लेके जा सकते हो, क्या ई कॉमर्स के अंदर वर्क करता है, कैसे एफिलिएट मार्केटिंग, नेटवर्क मार्केटिंग या फिर जितने भी नीसेस है उनके लिए कैसे एड्स चलाई जाती है या फिर कैसे क्लाइंट लिया जाता है और कैसे सर्विस बेसिस पे बिजनेस प्रोवाइड किया जाता है, वो सब कुछ मैंने इस कोर्स के अंदर डीप में ऐड किया है। और ये पूरा का पूरा कोर्स आपको बर्गर से भी कम प्राइस के अंदर देखने के मिल रहा है। और फर्स्ट फाइव मेंबर्स के लिए वहाँ पे मैं पाँच सौ रुपये का ऑफ लगाऊंगा, तो ऑफ फिफ्टी लगा सकते हो ये कूपन कोड, वहाँ पे आपको पाँच सौ रुपीज़ का डिस्काउंट देखने के लिए मिल जाएगा। सो जल्दी से जाओ इनरोल now के ऊपर क्लिक करो, जो कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगी।
वहाँ पे जा करके आप मेरे कोर्स के अंदर इनरोल कर सकते हो, जहाँ पे आपको लाइफ टाइम के लिए कोर्स मिलेगा और हमेशा अपडेट आते रहेंगे। तो सबसे पहले अब हम यहाँ पे देखेंगे कि वीडियो व्यू वाली ऐड कैसे चलाई जाती है और अगर आपको प्रोफाइल के ऊपर मतलब अपने Instagram के ऊपर फॉलोअर्स इंक्रीज करना है, विजिट्स इंक्रीज करना है, तो वो किस तरीके से किया जाता है। सो, यहाँ पे हम क्रिएट के ऊपर क्लिक करेंगे, then हम चलते हैं हमारे इंगेजमेंट कैंपेन, क्योंकि देखो इंगेजमेंट के अंदर आप मल्टीपल चीज़ें सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे messaging, Instagram, WhatsApp, video view, post engagement, conversion, call, सब कुछ। तो मैं कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करूँगा और then हम जाएंगे हमारे कैंपेन के ऊपर। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो सारी चीज़ें सेम रहेगी, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, बस अगर आप सी वी ओ ऑन करना चाहते हो तो इसको ऑन कर सकते हो। और जैसे कि स्टार्टिंग में आप चला रहे हो, आपका जो भी बजट है, मैं जैसे कि यहाँ पे तीन डॉलर की जनरली मतलब ईजिली चला देता हूँ, जिससे कि क्लाइंट का जो है सस्ते में बहुत कम में व्यू चले जाते हैं डेली के अकॉर्डिंग, आप समझ सकते हो। सो, यहाँ पे हम नेक्स्ट हम एड सेट के ऊपर आएंगे, तो यहाँ पे आपको जो है मैसेजिंग ऐप्स कन्वर्जन लोकेशन लिखा है, तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है ऑन your add, मतलब हमको जो है हमारा ट्रैफिक जो दिखाना है हमारे ऐड के ऊपर दिखाना है, मतलब हमारे ऐड के ऊपर ही चाहिए, हमारे व्यू वीडियो के ऊपर ही चाहिए, हमको किसी भी पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म के ऊपर ट्रैफिक नहीं भेजना है या फिर इंगेजमेंट नहीं भेजना है। तो हम ऑन your add select करेंगे और then यहाँ पे इंगेजमेंट टाइप में आपको अगर पोस्ट के ऊपर इंगेजमेंट चाहिए, मतलब लाइक्स चाहिए व्यू के साथ में, तो आप पोस्ट इंगेजमेंट सेलेक्ट करो, या फिर ओनली आपको व्यू चाहिए तो वीडियो व्यू सिलेक्ट कर सकते हो। मैं पर्टिकुलरली आपको बोलूँगा कि पोस्ट इंगेजमेंट के साथ जाओ, क्योंकि यहाँ पे आपको व्यू, लाइक्स एंड फॉलोअर्स तीनों चीज़ें मिल जाती है। तो हम पोस्ट इंगेजमेंट के ऊपर जाएंगे और then ये मैक्सिमाइज रहेगा और मैं इसको स्केड्यूल कर दूंगा कल से, ठीक है। जैसे आज आप शाम को बना रहे हो तो बारह बजे से चला दो, ट्वेंटी फोर आवर जब ऐड चलेगी तो बहुत बेटर परफॉर्म करेगी, ठीक है। अब यहाँ पे पर्टिकुलरली आ जाती है टारगेटिंग। टारगेटिंग आपको ऑल ओवर इंडिया रख देना है और उसके अंदर आप ऑडियंस टारगेटिंग, यहाँ पे देखो स्विच टू ओरिजिनल ऑप्शन भी आता है और एक ऑटोमेटिक मैनुअल, मतलब आप अपनी तरफ से कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो ये सारी चीज़ें सेम रहेगी, बस डिटेल टारगेटिंग के अंदर आपको ऐड करना है। अब पर्टिकुलरली डिपेंड करता है कि आपकी नीश क्या है। जैसे पर्टिकुलर मेरी Facebook ads है, मैं Facebook ads सिखा रहा हूँ, तो मैं अगर किसी को अपना Facebook ads का कोर्स बेच रहा हूँ तो मैं उसी से रिलेटेड टारगेटिंग करूँगा। अब जैसे मेरा Facebook ads है तो मैं सेल करना चाहता हूँ सोशल मीडिया एडवर्टाइजर्स को, एडवर्टाइजिंग के अंदर जो इंटरेस्ट रखते हैं या फिर जो एफिलिएट मार्केटिंग करते हैं, नेटवर्क मार्केटिंग करते हैं, या फिर पर्टिकुलर ऐसी इस सोशल मीडिया के नीश में डिजिटल मार्केटिंग में जिनको एक्चुअल में Facebook ads सीखना है उनको मैं टारगेट करूँगा, ठीक है। और अब इनकी जो नीश है यह क्रिप्टो से रिलेटेड, फॉरेक्स से रिलेटेड, ट्रेडिंग से रिलेटेड या फिर स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे उनके पर्टिकुलर नीश के अकॉर्डिंग। सो मैं यहाँ पे जैसे कि फॉरेक्स ट्रेडिंग सिलेक्ट कर दूंगा, क्योंकि ऑलरेडी ये बिटकॉइन, बाइनेंस इन सब चीज़ों के ऊपर वीडियोस बनाते हैं, तो फॉरेक्स के फॉरेन एक्सचेंज मार्केट करेंसी, तो ये भी कहीं ना कहीं बिटकॉइन क्रिप्टो के साथ में कनेक्ट करता है। Then अगर बाइनेंस का कीवर्ड यहाँ पे होगा तो हम बाइनेंस भी एड ऑन कर सकते हैं, ठीक है, बट बाइनेंस कोई है नहीं यहाँ पर। जैसे मैंने फॉरेन कर दिया, अब सजेशन के ऊपर जाएंगे, फॉरेक्स सिग्नल्स, मैं मेटा फॉर ट्रेडर कर दूंगा, ठीक है, फाइनेंशियल एक्सचेंज कर देंगे हम, और हम स्टॉक मार्केट कर देंगे। सो, कुछ हमने नीश सिलेक्ट कर दिए। अगर आप ये नीश सिलेक्ट करना चाहते हो तो कर सकते हो टारगेटिंग, क्योंकि वीडियो व्यू या फिर इंगेजमेंट के अंदर अगर आप ऑटोमेटिकली मैनुअल भी इसको मतलब रखोगे, फेसबुक के ऊपर भी छोड़ दोगे, तो फेसबुक ऑटोमेटिकली ए आई के थ्रू उसको कैचअप कर लेता है आपका कंटेंट की क्या कंटेंट है और किस ऑडियंस के पास वो जाना चाहिए। तो आप उस नीश में अगर नहीं भी सिलेक्ट करोगे तो भी पर्टिकुलरली आपके ऑडियंस तक वो पहुँच जाएगा। बट आप स्पेसिफिकली बोलते हो कि मुझे यही चाहिए टारगेटिंग, then आप यहाँ पे कर सकते हो। और यहाँ पे एडवांस डिटेल टारगेटिंग को कनेक्ट कर देना, then जिससे कि ज़्यादा ऑडियंस तक आपका जा सके, एड्स शो हो सके आपकी रील जो भी है। और फिर यहाँ पे ऑप्शन आता है प्लेसमेंट पे, यहाँ पे हमको एडिट के ऊपर क्लिक करना है और प्लेसमेंट ओनली एक ही सेलेक्ट करनी है, रील्स, ठीक है। यहाँ पे स्विच टू मैनुअल करूँगा मैं और यहाँ पे मैं सब कुछ अनसेलेक्ट करके Instagram को भी, फीड्स को भी मैं ऑफ कर दूंगा और then हम स्टोरीज को भी ऑफ कर देंगे और ओनली वन प्लेसमेंट सेलेक्ट रखेंगे जो कि है इंस्टाग्राम रील्स, ठीक है। बाकी सब डिससेलेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे आ जाता है हमारा इंस्टाग्राम फेसबुक दोनों के पेजेस। तो सबसे पहले पेज के साथ में आपको अपना इंस्टाग्राम कनेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब तक वो कनेक्ट नहीं करोगे यहाँ पे आपके इंस्टाग्राम की जो वीडियोस है शो नहीं करेगी। तो यहाँ पे एड सेटअप के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको यूज़ एग्जिस्टिंग पोस्ट करना है, मतलब जो ऑलरेडी आपने पोस्ट कर रखे हो। Then select post के ऊपर आएंगे और फिर हम करेंगे इंस्टाग्राम सेलेक्ट करके। यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी वीडियोस है यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे अब मैं पर्टिकुलरली इसको सिलेक्ट करूँगा, सो यहाँ पे अगर देख लो आपके रील्स के अंदर किसी भी तरीके का कॉपीराइट है तो आप वहाँ पे यूज़ नहीं कर पाओगे। सो ये चीज़ें पहले ही देख लेना कि आपके रील के ऊपर किसी भी म्यूज़िक का कॉपीराइट वगैरह तो नहीं आ रहा है। सो अब मैं इसको सिलेक्ट करके कंटिन्यू कर दूँगा और then यहाँ पे ऑटोमेटिकली जितनी भी हमने चीज़ें ऐड कर रखी है हमारी प्राइमरी टेक्स्ट के अंदर, रील्स के अंदर, सब कुछ आ जाएगी। और अब वो कैसा दिखेगा, कुछ इस तरीके से दिखेगा। और फेसबुक का मतलब इंस्टाग्राम का एक नया अपडेट आया जिसकी वजह से आपको समझ भी नहीं आती कि स्पॉन्सर ऐड कौन सी है, क्योंकि छोटा सा बस ये कोने में कॉर्नर में लिखा होता है कि क्या है स्पॉन्सर्स ऐड है करके, ठीक है। लाइक शेयर एंड सब कुछ यहाँ पे आ जाता है, फॉलो बटन भी ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है। सो यहाँ पर हम कॉल टू एक्शन बटन करेंगे, नो बटन, ठीक है, हमको कोई बटन नहीं शो करनी है और हमारा सब कुछ ऑलरेडी यहाँ पे सिलेक्ट हो चुका है। अगर आप सजेशन टेस्ट के ऊपर जाओगे, अगर आप प्राइमरी टेक्स्ट ऐड करना चाहते हो तो यहाँ से ऐड के ऊपर क्लिक करो और then add करने के बाद में हम नीचे आएंगे और हमारा सब कुछ ये क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी ऐड कम्प्लीटली बन चुकी है। ये सेम ही मैंने कुछ इस तरीके से सारे बनाए। अगर मैं चाहूँ तो इसको यहाँ से डिलीट कर सकता हूँ, मतलब जो टारगेटिंग है अगर आप चाहो तो ऑटोमेटिकली ओपन के ऊपर रख सकते हो। अब ये मैं क्लोज कर दूंगा और सबसे पहले आपको दिखाता हूँ जो मैंने बाकी की जो एड सेट्स चलाई है, जो कैंपेन चलाए हैं वो किस तरीके से लगाए और किस तरीके की टारगेटिंग उसके ऊपर यूज़ करी है। तो मैक्सिमम के ऊपर जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो जो करंटली अब ये चल रहा है इसके ऊपर ही हम चेक कर लेते हैं। वीडियो व्यू जो ऑफ हमने कर रखा है यहाँ पे तिरासी समथिंग कुछ गए हैं। सो ये सब कुछ सेम है। मैंने फाइव डॉलर के ऊपर इसके ऊपर ऐड चलाई थी और then उसके बाद में on your ad post engagement मैंने सेलेक्ट किया था और यहाँ पे इंडिया को सिलेक्ट करके मैंने टारगेटिंग कुछ करी थी, financial market, day trading, stock exchange, forex signal, जो कि मैंने अब आपको रिसेंटली बताया है, ठीक है। और मैंने प्लेसमेंट ओनली वन सेलेक्ट किया था जो कि थी इंस्टाग्राम रील।
सो, कुछ इस तरीके से आपको सब कुछ यहाँ पे शो अप करना होता है। ये वीडियो होती है, कुछ इस तरीके से ऐड लगानी होती है। और अब नेक्स्ट इनका जो टारगेट रहेगा, हम सबसे पहले फॉलोअर्स के साथ में इनके जो वीडियो व्यू है वो भी इंक्रीज़ करेंगे, साथ में इनके जो ऑर्गेनिक व्यू है वो भी ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएंगे। सो, कुछ इस तरीके से आपको Facebook ads के अंदर ये सारी चीज़ें यूज़ करनी होती है। I hope आपको थोड़ा बहुत तो समझ आ चुका होगा कि Facebook ads के अंदर जो भी बड़े बड़े क्रिएटर होते हैं, जो एड्स चलाते हैं, अपने प्रोफाइल के ऊपर क्यों लगाते हैं, अपने वेरीफाइड प्रोफाइल के ऊपर एड्स क्यों चलाते हैं, जिसकी वजह से उनकी इंगेजमेंट इंक्रीज हो सके और उनके प्रोफाइल के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा विजिट आ सके और हमेशा उनके व्यू ज़्यादा काउंट हो सके। So I hope you like this video. मैंने जितनी भी चीज़ें आपको बताई है, फॉलोअर से लेके वीडियो व्यू से लेके सब कुछ, कैसे बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर एड चलाते हैं, कैसे इंगेजमेंट इंक्रीज की जाती है, कैसे प्रॉफिटेबली एड चलाए जाते हैं, सब कुछ मैंने इस वीडियो के अंदर कवर अप किया है। सो अगर आपको थोड़ी सी भी वैल्यू देखने के लिए मिली है तो कमेंट के अंदर मुझे बताना आपको कौन सा पार्ट बेटर लगा, क्या समझ आया, क्या नहीं समझ आया। और आपको कोई भी डाउट और क्वेश्चन है तो आप डायरेक्टली पुट डाउन कर सकते हो। E commerce, drop shipping, Facebook ad या फिर गूगल एड, इनसे रिलेटेड अगर आप कोई भी वीडियो चाहते हो तो कमेंट के अंदर टॉपिक बताओ, मैं वन हंड्रेड टेन परसेंट उसके ऊपर कोई ना कोई वीडियो लेके आऊँगा, जिससे कि आपके भी क्वेश्चन सॉल्व हो सके। क्योंकि आपके क्वेश्चन सॉल्व होते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि मुझे वैल्यू देने में ज़्यादा मज़ा आता है। सो अगर आप चाहते हो कि इस टॉपिक्स के ऊपर और बहुत ज़्यादा वीडियो आए तो आप कमेंट के अंदर पुट डाउन करो। सो, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।